तो दोस्तों, तुर्की से आज एक बहुत ही बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकल के सामने आ रही है और तुर्की ने मात्र आठ दिनों के अंदर ही अपना फैसला बदल दिया है, जिससे भारत के ऊपर भी बड़ा असर पड़ने वाला है। दरअसल आप सभी को पता है कि तुर्की और सीरिया के अंदर भूकंप आए हुए आज दस दिनों से भी ज़्यादा का समय हो चुका है और इस प्राकृतिक आपदा ने तुर्की और सीरिया के हज़ारों लोगों की जान ले ली। साथ में बिलियंस ऑफ़ डॉलर का जो नुकसान है, वो तुर्की और सीरिया दोनों ही देशों को उठाना पड़ा है और अभी तक कुल मिलाकर बयालीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग इस प्राकृतिक आपदा के अंदर मारे जा चुके हैं। वहीं पर तिरपन से चौवन लाख लोग इस प्राकृतिक आपदा के दौरान बेघर हो चुके हैं। पर आप सभी ने सुना होगा कि जब यह भूकंप आया था तो उसके दो से तीन दिन बाद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ तुर्की के दौरे पर जाना चाहते थे ताकि तुर्की के लोगों को सांत्वना दे सकें, साथ में यह बता सकें कि हम तुर्की के साथ खड़े हुए हैं। परंतु उस समय तुर्की ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का यह दौरा यह कहकर नकार दिया था कि अभी जो हमारे राष्ट्रपति हैं वो अभी राहत और बचाव कार्य के अंदर काफी ज्यादा बिजी हैं, जिसके कारण से पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं वो अभी तुर्की के दौरे पर ना आए, आगे चलकर उनको एक नई डेट दी जाएगी जिसके अंदर वो तुर्की का दौरा बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। अब दोस्तों, जैसा कि तुर्की ने कहा था कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को नई डेट दी जाएगी, तो तुर्की ने शायद पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को नई डेट दे दी है, क्योंकि पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ वो तुर्की के दौरे के ऊपर रवाना हो चुके हैं। जी आप सभी ने सही सुना, स्क्रीन के ऊपर आप सभी आर्टिकल भी देख सकते हो जिससे यह जो बात है वो प्रूफ हो जाती है। अब आप सभी जानते हो कि भारत से जितना भी बन सका इस प्राकृतिक आपदा के दौरान भारत ने तुर्की की भी सहायता करी और साथ साथ में सीरिया को भी भारत ने मदद भेजी। पर आप सभी को क्या लगता है, और एक बार फिर से पाकिस्तान और तुर्की के बीच में जो मीटिंग होने वाली है उससे क्या तुर्की का रवैया चेंज होगा या फिर तुर्की पहले के जैसे ही पाकिस्तान के समर्थन में कश्मीर का राग अलापेगा? इसके ऊपर आप सभी की क्या राय है कमेंट बॉक्स में फिर आप दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।